आज हम आजे साथ टेली के राजीर मलोतरा जी जो स्टेगादार है और जो बाबा के बहुत नजदीक और बहुत पुराने भगते हैं तो आज हम उनसे बाबा के बारे में कुछ नीठी प्यारी बाते जानना चाहेंगे कि उनके साथ बाबा के कैसे कैसे वाले अनुभव हुए ऐसे तो बहुत सारे होंगे पर एक को शैस हमारे साथ चच्छा शेयर करेंगे तो ताजीद मलोतरा जी भिया जी प्लीज आप अपना बाबा की बारे में बताईए ओम साहिरां मेरे फावर जो थे बाबा के बहुत बड़े डेवोटी थी उनी की वज़े से बाबा के चल्रों में लगे जब यह मंदर नया-nया बन रहा था तो मंदर में वह उपर जाते थे मैं नहीं जाता था तो मैं द्याल सिंग कॉलेज में पढ़ता था यूनियन वगरा चलाता था तो हम लोगे पर के स्टुडेंट्स के बनी जाते हैं शैतानी करनी पसे तोड़नी ये काम तो करते ही थे हम द्याल सिंग कॉलेज के अंदर तो फादर मेरे उपर जाते थे और धर थरस्डे को चने का प्रशाद बाढ़ते थे बाबा का सब्सक्राज को मेरे को बोलते है उपर चल मेने का मैं precisa मोरे नहीं हम लोगा तो जब के समारे चल रहे थे तो उस दिन मुझे थरस्डे का इतना महत्त को मालूम नहीं था और थ्रस्टे के दिन हमारी डेट पड़ी तो मैंने भूला अपने फादर को कि अगर मेरे केस यहां आट नो केस हो गएते के केस यहां खतम हो जाएंगे तो मैं बाबा के पास आऊँगा हम लोग गए वहां ममता सेगल की अदालत में गए हम लोग तो इस दिन जैप्रकाज जी ने ओद लीटती जन्ता पार्टी की तो उन्होंने हम तो भुलाया कि आप लोग चैतानी करते हो बसे तोड़ते हो आपके पर इतने केस हैं क्या किया जाए हम लोग इतनी कोले हम बैठे रहे तो बात अभी चली रही थी तो इतने में गौर्णमेंट का एक ओर्डर आया इस स्टूडन्स के जो मडर केस है उन और लगेदी केस है वो छोड़के सारे केस इनको वर्णिंग दे कर छोड़ दिया जाए सब्सक्राइब कर दिए और हमको वहां से उन्होंने बोला कि आज के बाद ये काम नहीं करना हम आपके उपर से केस खटाते हैं वो दिन से मैं बंदिर जाने लगा नाइंटीवन के अंदर मेरे फादर बिमार हो गए बहुत कियों को कि खुचिक होगा बेट पे ओगाई थो रोज मंस शर्पार करता था एंकर कर दे एक दिन मोर्निंग मेर्स होगा तो मैने डॉक्टर सो मुलया मैंने कर दोक्स आब ए सॉंद यकरोब ये तो करभत कर ले घुए बहुत परिशान होते वां तो डॉक्सरा पूलते हैं कि इनकी चमरी तो बहुत नरम हो गई है और ये एक बार ही इनकी पैंड़िट हो जाए पट्टी हो जाए वही बहुत है उस दिन मेरी इनकी कजन की बेटी की या किसी का कुछ था तो हम लोगों ने जाना था कहीं पर कि अनुदेगे पर मझाता था है को श् rakka मंदर्फरीया ख्याए या मिनका बावा आगे ओपा अब जाने दो कि आया हैं और बहुत परुशानी में है इनको अब आप जाने दो जो दुख तक्रीप आप मुझे देखो मैं सेने के लिए त्याव हुआ मैं छे बजे घर पे आया कमरे में दिवार की तरफ मूं करके लेटे हुए थे और मैं महश्या मगता कर ठीक हो जाया थीक हें लेकिन उस दिन मैंने मागा मैंने कहाई यह बहुत ततली प्ति सफिए अब इनको अब बार उठाई हो तो जदा अच्छा है मैं मन्दर में देख रहे हैं मैं मन seriously पहुआ हैं तो हैं वह इस दिवार से दुशे तरफ करके मुझे देखा उनके आँसों निकल उन्हें मेरे हाथ लबाया बड़ी दोर की मैं सिर पे हाथ फेरने के लिए चला गया मैं सिर पे हाथ फेरा और में चला गया अपने रूम में गया मैं कपड़े बदलने के लिए तो अतने ज़र में मेरी मदर उनको फीट कराने के लिए छे साड़े छे बज़े आती थी एक सर्वेंट था हमारा वो उठाता था उनको चुरूडी टृष और मामोरी तनी सुनते था अपाबार को किसे बताने सप्वाबार मेरे विर ने मांगा चे बजयura मांगा साड़े छे बज़े वो चले भी गए इससे ज़्यदा आप क्या पूल सकता है एक और कहानी मैं आपको बताता हूं हम शेड़ी गए हम सेड़ी गए हम गोवा गए गोवा से अमने शेड़ी आना था कि तौन इतंथ हैं तो शेड़ी में हम दशन किये तो पावा की बहुत बड़ी फोटो तो मैंने अभी खंडित करेख नित अंनी है कि इनको बमला गे में या फोटो ले चाता हूँ इन्होंने बोला आप बहुत फोटों होती हैं जैसे वो भी अपनी जगह ठीक है खंडिक होती है पैरों में आती है नहीं लेनी है इसमें चार बजे उठा शाड़े तीन-चार बजे वो दुकान खुली हुई ती मैंने वो फोटों ले लिए उससे और लेके मैं आ गया जब हमने बंबे से दोवा से बंबे की फ्लाइट पकड़ी दुबारा से गए हम वापेस फ्लाइट हमने पकड़ी तो इतना तुफान था कि वो बंबे में निच्छे उतर ही नहीं पा रही थी फ्लाइट और मैं बाबा की फोटों लेके बैठा हुआ था आठ के अंदर तो मेरे नों को खाना सर्व किया गया था उनके मूँसे खाना निकल गया डर गए सब लोग चिका चिली करने लगे चिलाने लगे क्योंकि फ्लाइट एक दम वोंडर में फस गई मिरे को बोलते हैं कि तुम को डरनी लग रहा है मैंने कि नहीं मेरे बाबा मेरे साथ है मुझे क्यों लगेगा वही और आप बिलीब करोगे ऐसा अइसा फ्लाइट मुख्ण की तरह निचे उत्री आशाम मुख्ण से निचे उत्रे और बिल्कुल उच्छ भी नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ और कितने साल फोटो मेरे पास रही है कितने साल फोटो रही है मेरे बीच साल चुछ साल फोटो हुआ हैं कि भुर्स है लाइफ एंदर बाव इंदर के लिए बहुत इक्सिक्परीन्थ लीयुक हाव तुम मेरे इंसंग चलते हैं वह कहीं व्हाब स्हुनां हथो इसे ै प्हुत है आदमी कर गएगा है हम जतना शुक्रिया करें उतना कम है इस्कुना शुक्रियाँ किससे तो बहुत हैं बताते बताते हैं आदमी ठक जाएगा मेरी दुकान थी लोगी रोड के अंदर हाट फूट जगह हमने आगे बढ़ा रखी तो वहाँ बाबा की फोटो लगा रखी थी बड़ा सुन्दर हमने बनाया हुआ था देमॉलिशन के ओर रागे पूरा मार्केट कर आप इससा पूरा आगे का तोड़ दिया मेरी दुकान नहीं तो दिखी निक और साथ में रेस्ट्रेंट है जुनेजा वहां बोलो इंजिनियर आया तो उसने बोला भई यार यह दुकान कैसे बच गई हमने तो सारी दुकान ही तो उनका मैनेजर है कपूर वो बोलता है यह बावा का भकत है यह तुमको दिखाई ही नहीं होगा कुछी फिर मैंने खुदी दुमोलिश करी वो दुकान अपने इसाफ से नहीं तो मुझे असी जार प्या भी देना पड़ता जो उनका नॉम्स के इसाफ से होता है खर्चा उनका मैंने अपने इसाफ से उसको फिर तोड़ा भी ठी किया टूंगे वावा की तो बड़ी कृपा है अंगे अभी आया तो बताएंगे और बड़ी बाते हैं कभी पूछे दो पताएंगे कि यह बैटे बैटे आप ठक जाओगे सुमते सुमते रहा दे अंगे जैसे हम जानते हैं कि आप तो बाबा से बहुत जुड़े हैं और आपके यहां तो पूरा साल ही बाबा का कुछना कुछ चलता रहता है और आप बहुत समास सेवा भी करते हैं आप और जिंटी जी तो ही बाबा के बहुत करीब और बहुत अच्छे भले कामों से जुड़े है बाबा तो इधकatu चैन ना में बाबा का भंडार है और हम आंगे और ज़रूर सुनना चाहें wa क्योंकि हम भी चाहते हैं कि बाबा की बारे में आजकल लोग ससंग बोलते हैं, वो ही बाबा का सिम्बरन ससंग यही होते हैं कि बाबा की बारे में चर्चा करें और हम बताएं हमारे बारे जैसे हमें खुशी होती है, हमारे पेरेंस हमें कुछ देते हैं, उमें बड़ा अच् तुम अपने बावा के बारे में क्यों ना बताएं, कि हमें हमेरे बावा ने हमें क्या क्या दिया है, तच्छी बात है, और हम आपसे जरूर मिलना चाहेंगे, इनपीजी से और आपसे, और जरूर अपनी टीम के साथ आपके पास आएंगे, आपसे बात करने के लिए, और बह